Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज देखिए मैं ये छोटी सी ड्रेस बनाने वाली हूँ। ये मेजरमेंट चार्ट मैंने यूज़ किया है, यही मैं बड़ी ड्रेस में हमेशा यूज़ करती हूँ। आप लोगों के काफ़ी टाइम से कमेंट आ रहे थे कि सेम मेजरमेंट चार्ट हमें छोटी साइज़ में यूज़ करके दिखाइए, तो मैंने आज यूज़ करके दिखा दिया। ये रहे हमारे जीरो साइज़ के कान्हा जी। वीडियो के एंड में मैंने आपको इन्हें नाप के भी दिखाया है, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के पास डबल जीरो साइज़ के कान्हा जी होते हैं और उन्हें लगता है कि उनके कान्हा जी जीरो साइज़ के हैं, इसीलिए मैंने इंच टेप से नाप के कान्हा जी की लंबाई भी दिखा दी है, जिससे किसी को भी कोई कन्फ्यूजन ना हो। ये देखें इस तरह से ये ड्रेस आ जा रही है और इसे मैं एक्सचेंज करके बांधती हूँ बड़े साइज़ में भी और छोटे साइज़ में भी मैं इसे एक्सचेंज करके ही बांधूंगी। एक्सचेंज करके बांध लेने से फिटिंग हमारी अच्छी हो जाती है। ये इस तरह से हम पीछे ले जाके बांध लेंगे। मैंने डोरी बहुत छोटी नहीं लगाई है, लंबी ही लगाई है। मैं यहाँ पे कान्हा जी को गोद में लेके पहना लेती हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। आप देख सकते हैं पगड़ी भी बहुत अच्छे से फिट आ गई है और ड्रेस आप देखें आपके सामने है। मैंने आगे पीछे दोनों साइड से दिखा दी है, ड्रेस भी बहुत अच्छे से फिट आ जा रही है। ये रहा मेजरमेंट चार्ट। चलिए स्टार्ट कर लेती हूँ वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है कान्हा जी के लिए। गाइस मैंने यहाँ पे ये फैब्रिक लिया है। आप लोग का काफ़ी टाइम से कमेंट आ रहा था कि हमें नॉर्मल फ्रॉक वाली जो ड्रेस है वो छोटे साइज़ में बताइए, तो मैंने आपको पहले भी बताई है, फिर आपको बता देती हूँ। देखिए मैंने सेम मेजरमेंट चार्ट लिया हुआ है। यहाँ पे जीरो साइज़ के लिए पंद्रह इंच लंबाई और ढाई इंच चौड़ाई चाहिए। तो मैं आपको फैब्रिक इस बार नाप के भी दिखा देती हूँ। पिछली बार मैंने आई थिंक नाप के नहीं दिखाया था, तो कुछ लोग का कमेंट आ रहा था कि नहीं आपने नाप के नहीं दिखाया, आपका शायद फैब्रिक कम या अधिक रहा होगा। ये देखिए एकदम पंद्रह इंच है और इधर से भी आप देख सकते हैं ढाई इंच है। पता नहीं क्यों कुछ लोग को एकदम भरोसा नहीं होता है, बट ऐसा नहीं है कि एक लोग कोई फेक काम करते हैं तो बाकी सारे फ्रॉड काम ही कर रहे हैं। मैंने अपनी शुरू से सारी वीडियोस एकदम जेन्युइन रखी हैं, आपको वही डिटेल्स दी हैं जो आपके लिए काम की हों। चलें, यहाँ पे मैंने जीरो साइज़ के लिए पंद्रह इंच लंबाई और ढाई इंच चौड़ाई का पीस लिया है। जीरो साइज़ में आप पंद्रह इंच लंबाई रखेंगे। तो अब देखिए लंबाई देख लेते हैं हम सभी साइज में। जीरो साइज़ में पंद्रह इंच लंबाई रखनी है, एक नंबर में बीस इंच, दो नंबर में पच्चीस इंच, तीन नंबर में तीस इंच, चार नंबर में पैंतीस इंच, पाँच नंबर में चालीस इंच, छः नंबर में पचास इंच, सात नंबर में साठ इंच, आठ नंबर में सत्तर इंच, नौ नंबर में अस्सी इंच और दस नंबर में सौ इंच रखना है। और जो चौड़ाई है जीरो साइज़ में ढाई इंच, एक नंबर में तीन इंच, दो नंबर में साढ़े तीन इंच, तीन नंबर में चार इंच, चार नंबर में साढ़े चार इंच, पाँच नंबर में पाँच इंच, छः नंबर में साढ़े पाँच इंच, सात नंबर में छः इंच, आठ नंबर में सात इंच, नौ नंबर में आठ इंच और दस नंबर में हम नौ इंच रखेंगे। अब हमें क्या करना है, अपने इस पीस को हम उल्टा करेंगे और उल्टा करने के बाद हम इसे तीन साइड से सिलेंगे। ये देखें इस तरह से हमें मोड़ के और सिलाई लगानी है। इसकी दो हम पतली पतली वाली साइड और एक हम लंबी वाली साइड सिलेंगे। आप चाहें तो इस पर भी लेस वगैरह भी लगा सकते हैं। मैं इसे एकदम नॉर्मल प्लेन ही बनाऊंगी।
ये देखिए मैंने यहाँ पे अपनी पट्टी जो है वो सिल ली है। अब इसकी जो साइड हमने नहीं सिली है उसी साइड हमें प्लेट बनानी है। देखिए इस तरह से हम इसे रखेंगे और ऐसे करके हमें प्लेट बनानी है एक दूसरे के ऊपर चढ़ाते हुए, ये इस तरह से। ये देखिए यहाँ पे बना के भी आपको सिल के दिखा देती हूँ। हमने इस तरह से रखा, रखने के बाद हम सिलाई लगाएंगे और सिलाई को लॉक कर देंगे, ये इस तरह से। अब लास्ट प्लेट हमारी जो ही सिलेगी, सुई देखिए इस तरह से आप अंदर कर लीजिए। अंदर कर लेंगे तो आपको इस तरह से उठाने के बाद भी ये सरकेगा नहीं, आपका निकलेगा नहीं यहाँ से। तो इसे उठा के ही आपको रखना है और यहाँ पे अपनी और भी प्लेट बना लेनी है। ये देखिए इस तरह से। फिर से मैंने यहाँ पे दो तीन प्लेट बनाई, फिर हम इसे ऐसे नीचे रखेंगे और इतनी प्लेट हम सिल देंगे। लास्ट प्लेट हमारी जो ही सिलेगी, सुई हमारी अंदर जाएगी, फिर से हम उठा लेंगे और फिर से हम अपनी आगे की प्लेट बना लेंगे। ऐसा नहीं है जो मैं आपके साथ मेज़रमेंट चार्ट शेयर करती हूँ वो छोटे साइज़ में आप नहीं पहना पाएंगे, सिर्फ बड़े साइज़ में पहना पाएंगे। आपके सामने देखिए मैं बना रही हूँ छोटे साइज़ की ड्रेस, कोई दिक्कत नहीं होती है, ईजिली बन जाएगी। ये इस तरह से पूरी प्लेट मैंने आपके सामने ही सिल दी, ये मैंने लॉक कर दिया। ये देखिए यहाँ पे ये हमारा सिल गया है। सिलने के बाद हम इसे इस तरह से ऐसे करके सीधा कर लेंगे जिससे हम इसकी कमर जो है वो नाप पाएँ। तो आप देखें एकदम एग्जैक्ट हमारी तीन इंच है कमर, तीन इंच है कमर। तो जीरो साइज़ में तीन इंच कमर मैंने रखी है। आप एक नंबर में जो है वो साढ़े तीन इंच कमर रखेंगे, दो नंबर में चार इंच, तीन नंबर में साढ़े चार इंच, चार नंबर में पाँच इंच, पाँच नंबर में साढ़े पाँच इंच, छः नंबर में छः इंच, सात नंबर में साढ़े छः इंच, आठ नंबर में सात इंच, नौ नंबर में साढ़े सात इंच और दस नंबर में आठ इंच कमर रखनी है। अब यहाँ पे हमें नेफा अटैच करना है। तो नेफा चाहे आप किसी भी साइज में बनाइए, आपको दो इंच चौड़ाई का फैब्रिक चाहिए। दो से आप ढाई इंच चौड़ाई ले सकते हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे मैंने दो दशमलव दो इंच की चौड़ाई ली है, मीन्स दो इंच और ढाई इंच के बीच में जितना आता है उतना। चलिए इससे दो इंच हम चौड़ा कर लेते हैं। दो इंच एकदम परफेक्ट साइज है, दो इंच एकदम सही रहता है। तो ये मैंने देखिए कट कर दिया दशमलव दो पाँच इंच। अब ये हमारे पास दो इंच चौड़ाई का हो गया है। हमें क्या करना है, इसे इस तरह से मोड़ना है। मोड़ने के बाद एक बार और मोड़ेंगे और अपनी ड्रेस में हम पीछे की साइड से इसे रख के सिलेंगे। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि हमें क्या करना है। ये देखिए मैंने सिल लिया। सिलने के बाद यहाँ पे हाफ इंच एक्स्ट्रा रख के बाकी का कट कर दिया है। अब हम इसे इस तरह से मोड़ेंगे और मोड़ने से पहले देखिए इसे हम पीछे से कट कर लेते हैं। यहाँ पे अपना सिलने के बाद जो भी एक्स्ट्रा है वो हम कट करके हटा देंगे। यहाँ पे आप जितना बारीक रखेंगे उतनी ही अच्छी आपकी फिनिशिंग आएगी।
अब हमें क्या करना है, ये देखिए इस तरह से हमने इसे सीधा किया, यहाँ पे हम मोड़ेंगे। ये मैंने डोरी तैयार की है, ये देखिए मैंने इस पर टसल्स लगाई हुई हैं। इस तरह की टसल बनाना मैंने आपको बहुत बार बताया है, इसलिए मैंने आपको इस बार नहीं बताया। ये देखिए इस तरह से मोड़ना है और यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। यहाँ पे सिलाई लगाते वक्त आपको ध्यान देना है कि स्टार्टिंग और एंड में अपनी सिलाई को लॉक कर लीजिए और डोरी के ऊपर से सिलाई नहीं लगानी है। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये तो हमारा देखिए कंप्लीट हो गया है। अब मैंने यहाँ पे चोली के लिए फैब्रिक ले लिया है। तो चोली के लिए जो लंबाई है वो आप देख सकते हैं मैंने पाँच इंच ली है और चौड़ाई हमारी ढाई इंच ही रहेगी। ये इस तरह से मैं आपको सभी साइज में मेजरमेंट बता देती हूँ। देखिए जीरो साइज़ के लिए मैंने पाँच इंच लंबाई और ढाई इंच चौड़ाई रखी है। सभी साइज़ में आप लंबाई देखें, जीरो साइज़ में पाँच इंच लंबाई, एक नंबर में छः इंच, दो नंबर में सात इंच, तीन नंबर में आठ इंच, चार नंबर में नौ इंच, पाँच नंबर में दस इंच, छः नंबर में ग्यारह इंच, सात नंबर में बारह इंच, आठ नंबर में तेरह इंच, नौ नंबर में चौदह इंच और दस नंबर में हम सोलह इंच लंबाई रखेंगे। और जो चौड़ाई है जीरो साइज़ में ढाई इंच, एक नंबर में तीन इंच, दो नंबर में साढ़े तीन इंच, तीन और चार नंबर में चार चार इंच, पाँच और छः नंबर में साढ़े चार चार इंच, सात नंबर में पाँच इंच, आठ नंबर में छः इंच, नौ नंबर में सात इंच और दस नंबर में हम आठ इंच रखेंगे। तो मैंने यहाँ पे देखिए दो पीस लिया है। सेम मेजरमेंट का हमें दो पीस चाहिए, एक से हमारी चोली बन जाएगी और एक से हमारी पगड़ी बनेगी। सबसे पहले हम अपना चोली वाला पीस रेडी करते हैं। दोनों हम सेम तरीके से ही रेडी करेंगे। देखिए मैंने थोड़ा इधर से मोड़ा, थोड़ा सा इधर से मोड़ा, जितना उधर मुड़ा है उतना ही इधर। और देखिए ये पूरा बराबर हो गया है और एक बार हम इसे और मोड़ के इस पर सिलाई लगाएंगे। सेम ऐसे ही दूसरी पट्टी भी हमने रेडी कर लेनी है। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए मैंने दोनों सिल दिया है। अब इसमें से हम एक पीस हटा देते हैं। एक पीस हम पहले चोली वाले रेडी करते हैं। इसे हमने मोड़ लेना है। मोड़ने के बाद हम इसे सेंटर से कट कर देंगे। कट करने के बाद यहाँ पे थोड़ी दूर हमें तिरछी सी सिलाई लगानी है। चलिए सिलती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे सिल दिया। सिलने के बाद हमारा ये इतना रेडी हो गया है। अब हमें क्या करना है, इसे अपनी घेर के सेंटर में रख के हम सिल लेंगे। तो बस हमारी ये चोली भी अटैच हो जाएगी ड्रेस में। चलिए सिलती हूँ। इस बार भी सिलाई लगाते वक्त आप डोरी के ऊपर से सिलाई नहीं लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पे हमारी ड्रेस जो है वो रेडी हो गई है। एकदम सिंपल और आसान तरीके से मैंने आपको इसे बनाना बताया है। अब पगड़ी के लिए हमें क्या करना है, हमें अपना ये दूसरा वाला पीस लेना है। इसे हम इस तरह से ऐसे मोड़ेंगे। ये देखें ये मैंने मोड़ लिया। मोड़ने के बाद इसका एक हिस्सा हमें यहाँ पे लगाना है और इसका दूसरा हिस्सा भी हम यहीं पे इस तरह से मोड़ के लगाएंगे। ये देखें ये हमारा हो गया। इसे हमें सुई धागे की हेल्प से सिल देना है।
ये देखिए मैंने इसके अंदर ऐसे उंगली डाली हुई है, निकालना नहीं है हमें, और ऐसे ही हम इसे पकड़े पकड़े और सिल देंगे। सिर्फ आप सेंटर से भी टक कर देंगे तो ये रेडी हो जाएगा, क्योंकि ये हमारी छोटी पगड़ी है। बड़े साइज में हमें इसे काफ़ी लंबा पूरा यहाँ से यहाँ तक सिलना पड़ता है। छोटे साइज में भी सिल दीजिए तो कोई दिक्कत नहीं है, बट काम हमारा चल जाएगा अगर आप इसे बीच में भी टक कर देंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे इसे सेंटर से ही टक कर दूँगी। ये देखें ये इतने पे ही रेडी है, बट अभी मैं पीछे की सिलाई अच्छे से पक्का कर लूँगी और दो तीन बार सिल के और नॉट लगा के कट कर दूँगी। ये यहाँ पे हमारी ड्रेस और पगड़ी रेडी हो गई है। मैंने यहाँ पे जीरो साइज़ के कान्हा को लिया है। मैं एक बार आपको नाप के दिखा देती हूँ इनको कि इनकी लंबाई कितनी है। काफ़ी लोगों के पास डबल जीरो साइज़ होते हैं और उनको लगता है कि उनके कान्हा जीरो साइज़ के हैं। देखिए जीरो साइज़ के कान्हा इस तरह से हमारे दो दशमलव दो पाँच इंच के होंगे। इनके हाथ तक ये हमारा दो इंच आ रहा है। बाकी इनका नीचे वाला हाथ अगर आप इस तरह से मैं पूरा दिखाऊँ ऊपर से नीचे तक तो देखिए दो दशमलव दो पाँच इंच है। मीन्स दो इंच और ढाई इंच के बीच में जितना आता है उतना। ये हमारे जीरो साइज़ के कान्हा जी हैं। तो चलिए अब मैं इन्हें पहना के भी दिखा देती हूँ। तो ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे ड्रेस जो है वो जीरो साइज़ के कान्हा जी को पहना दी है। ये रहा मेजरमेंट चार्ट, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। किसी भी साइज में बनाइए पहनाइए, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो आई होप मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अब मैं आपको मिलूंगी इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।